नमस्कार आप देख रहे हैं भारत टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ छवी इसके बावजूद विपक्षी गणु द्वारा कूट के आदेश का पालन नहीं किया जा रहा है जबकि आदेश में विपक्षी गणु को प्राथी के आवासिये बकान पर हस्तश्येव करने कबजा करने मकान तोड़ने अविदी पून कारे करने से रोका गया है इसके बावजूद विपक्षी गणु द्वारा प्रार्थी वा उनके परिवाल के साथ आएदेन मारपीट, गाली गलोज और जवडस्ती घर से समान फेक कर घर खाली करने समान में आग लगाने का प्रयास किया जाता रहा है पिड़ित पक्ष का रोपय की पुलिस द्वारा साथ जून को मौके पर पहुँचकर कोट के आदेश का अनुपालन कराने के बजाए पिड़ित पक्ष के ही खिलाफ कारवाई कर दी गई और विपक्षी गणु को खुला छोड़ दिया गया सूचना पर मौके पर पहुँचका खटिमा SDM रबिन रबिश्ट ने स्थिती का जैसा लिया और उन्होंने मीडिया को बताया कि माननी सिवल जज जूनियर डिविजन खटिमा द्वारा वादी के पक्ष में पारत अंतरम आदेश के अनुसार वादी जहां रहते हैं विपक्षी द्वारा किसी प्रकार का हस्तेशेप ना किया जाए उसी के अनुपालन को लेकर हमारे द्वारा थाना अद्यक्ष को आदेशित किया गया था लेकिन पुलिस द्वारा इसका अनुपालन नहीं किया गया है उन्होंने बताया कि इस संबन में हमारे द्वारा कारवाई की जाएगी और माननी अन्याड़े के आदेशों का नुपालन कराना सुनेशत करवाएंगे वहीं पिडित पक्ष की मनीशा ने विपक्षी गणों पर मारपीर गाली का लौज घर के सामन में आग लगाने जब रेस्ती घर का सामन बहार निकाल कर बहार फेकने के साथ ही पोलिस पर भी कोट के आदेश का पालन ना करने का आरूप लगाते हुए नियाए की गुहार लगाई है आज पूचेंगे कि क्यों उनके द्वारा इकार वाइस है जो हमारे मानिया नियाले हैं उनके आधिसों का अनुपालान करवाएं वहम से निश्चे करवाएं तरह नाम मनीशा है हम अपने घर पे रह रहे हैं यह लोग वह लड़ने के लिए आ रहे हमें घर में नहीं रहने यह हमारे घर में रहते तो हमारे समान फ्यक्ति एक हरो हम अपने धर पे काम कर रहे थे में रुद्र में ने हमारा सर फोड दिया और पुलिस वा फिर इसे क्या कथे बिक्तरम को खाने में मारा दो तीन फपड और उनके पक्षु का बाहर फिर रहा है और इस्टे और भी मिल रखाए हमें और हमें पकड़ के लेगा हमें